Welcome you all friends, आज हम ऐसे बैंक के बारे में बात करेंगे जो अपने फेयर प्राइस से नीचे ट्रेड हो रहा है और ये दोनों बैंक सरकारी बैंक है और आप इसमें लॉन्ग टर्म और short term point of view से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये दोनों एक साल में पैसा दोगुना करके देगा। अगर देखा जाए तो एफडी से बहुत बढ़िया रिटर्न देगा। अब हम पहले बैंक के बारे में बात करेंगे जिसका नाम IDBI Bank है और इसका करंट प्राइस सैंतीस रुपये पैंतालीस पैसा है। हालांकि ये स्टॉक 200 डेज और 100 डेज ईएमए के ऊपर ट्रेड कर रहा है। इसका आरएसआई 42 है जो कि बहुत ही स्ट्रांग है। एमएसीडी पे हमें बुलिश क्रॉसओवर नहीं दिखाई दे रहा है, बट आने वाले समय में हमें डेफिनेटली बुलिश क्रॉसओवर दिखाई देगा। और इस स्टॉक का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट छत्तीस रुपये अस्सी पैसे के भाव पे कैलकुलेट होके आता है और आप 200 डेज ईएमए को भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह ले सकते हैं जो कि इसी प्राइस के आसपास है, क्योंकि इस स्टॉक को इस प्राइस से बहुत ही ज्यादा बाउंस बैक मिला है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 11 मई 2021 को ये स्टॉक 36 और सैंतीस रुपए के आसपास था, फिर वहां से ये ऊपर गया। फिर 2 जून 2021 को इस स्टॉक का प्राइस सैंतीस रुपए था और ये स्टॉक वहां से चालीस रुपए तक गया था। फिर 21 जून 2021 को इस स्टॉक का प्राइस छत्तीस रुपए अस्सी पैसे के भाव पे था, फिर वहां से इस स्टॉक में रैली बनी जो कि इकतालीस रुपए तक ये स्टॉक गया था। फिर वैसे ये स्टॉक छत्तीस रुपए के पास आने की कोशिश कर रहा है, फिर इसमें नीचे की तरफ से बाउंस बैक दिखाई देगा और फिर इसमें चालीस और इकतालीस रुपए तक की रैली बन सकती है। हालांकि मेरी यही राय होगी आप सपोर्ट के पास बाइंग करें और ये स्टॉक जैसे ही इकतालीस और चालीस रुपए के ऊपर निकलता है तो एक साल में पैसा ऑलमोस्ट डबल करेगा। अगर आप एक साल तक होल्डिंग कर सकते हैं तो एफडी से बहुत ही बढ़िया आपको रिटर्न मिल सकता है और ये स्टॉक छत्तीस रुपए और सैंतीस रुपए के नीचे बिल्कुल भी नहीं जाएगा। अब हम इस स्टॉक के फंडामेंटल के बारे में बात करेंगे। इसका मार्केट कैपिटल चालीस हजार दो सौ सड़सठ करोड़ रुपए है। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी 3.69 है और ये स्टॉक एक के पीबी मल्टीपल पर मिल रहा है और इसका पी रेशियो 29.62 है, ईपीएस 1.26 है और ये स्टॉक फाइनेंशियली फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। अब हम इस स्टॉक के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करेंगे। 94.71% स्टेक प्रमोटर के पास है, अदर इन्वेस्टर के पास 1.21% की हिस्सेदारी है और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास 3.89% की हिस्सेदारी है, जिसमें से प्रेसिडेंट ऑफ India ने 46% की हिस्सेदारी ले रखी है और India की सबसे बड़ी insurance company Life Insurance Corporation of India ने 49% की हिस्सेदारी ले रखी है। अगर टोटल हिस्सेदारी की बात की जाए तो 94.71% की हिस्सेदारी Life Insurance Corporation of India और प्रेसिडेंट ऑफ India ने ले रखी है। अगर हम इस स्टॉक के पब्लिक शेयर होल्डिंग की बात करें तो म्यूचुअल फंड ने 0.03% की हिस्सेदारी ले रखी है। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर ने 0.04% की हिस्सेदारी ले रखी है। हालांकि पब्लिक शेयर होल्डिंग में कोई भी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने ज्यादा हिस्सेदारी नहीं ले रखी है और जिस तरह से एलआईसी और प्रेसिडेंट ऑफ India ने हिस्सेदारी ले रखी है उस हिसाब से हमें इस स्टॉक में डेफिनेटली बाइंग करनी चाहिए। अब हम इस स्टॉक के फेयर वैल्यूएशन के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं अड़तालीस रुपए के नीचे बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है। अड़तालीस और अंठावन रुपए के बीच भी अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है और इसका फेयर प्राइस उनसठ और अस्सी रुपए के बीच में कैलकुलेट होके आता है। अगर ये स्टॉक अस्सी रुपए के ऊपर निकलता है तो हम कह सकते हैं कि इस स्टॉक का प्राइस बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव है और इसमें मेरा टारगेट अस्सी और साठ रुपए के बीच में है, जो कि इसका फेयर प्राइस है। और इस स्टॉक का रिटर्न ऑन इक्विटी 0.69% है, रिटर्न ऑन एसेट 0.46% है और net NPA to book value 6.84 है। अब हम इस स्टॉक के इनकम स्टेटमेंट के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंटरेस्ट से होने वाली कमाई मार्च 2020 में 20,825 करोड़ रुपए था और मार्च 2021 में 19,931 करोड़ रुपए है। हालांकि इसमें हमें 4.29% की गिरावट दिखाई दे रही है, लेकिन आने वाले समय में डेफिनेटली इंक्रीज होगा। अगर इस बैंक के ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बारे में बात करें तो मार्च 2020 में 5,112 करोड़ रुपए था और मार्च 2021 में 7,090 करोड़ रुपए है, जो कि फिलहाल 38.71% की इंक्रीमेंट दिखाई दे रही है और इस स्टॉक के लिए बहुत ही अच्छा संकेत है। अगर हम इस स्टॉक के नेट एनपीए के बारे में बात करें तो मार्च 2020 में 4.19% था और मार्च 2021 में 1.97% है। और किसी भी बैंक के एनपीए में गिरावट होना बैंक के लिए बहुत ही अच्छा संकेत होता है और इसमें 2.22% की गिरावट हो रही है और ये एक पॉजिटिव पॉइंट है इस बैंक के लिए। अगर हम नेट प्रॉफिट के बारे में बात करें तो मार्च 2020 में बारह हज़ार आठ सौ सत्तासी करोड़ रुपए का लॉस हुआ था और मार्च 2021 में तेरह सौ उनसठ करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ है और इनके नेट प्रॉफिट में 110% का इंक्रीमेंट हुआ है। हालांकि ये बैंक लॉस से प्रॉफिट में आया है, जो कि इस स्टॉक के लिए बहुत ही अच्छा संकेत है। अब हम दूसरे बैंक के बारे में बात करेंगे जिसका नाम PNB है और इस स्टॉक का करंट प्राइस चालीस रुपए है और ये स्टॉक भी 200 डेज 100 डेज ईएमए के ऊपर ट्रेड कर रहा है। इसका आरएसआई 42 है, जो कि बहुत ही स्ट्रांग है और एमएसीडी पे हमें बुलिश क्रॉसओवर नहीं दिखाई दे रहा है, बट आने वाले समय में हमें डेफिनेटली बुलिश क्रॉसओवर दिखाई देगा। अब हम इस स्टॉक के स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के बारे में बात करेंगे और मैंने इसका चार्ट वीकली टाइम फ्रेम पर लगाया है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट छत्तीस रुपए के पास कैलकुलेट होके आता है और इसका नीचे वाला ट्रेंड लाइन स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर जैसे ही ये ऊपर वाले ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो इसमें बहुत बड़ी रैली हो सकती है और ये स्टॉक भी एक साल में पैसा आपको डबल करके दे सकता है। हालांकि ये रिटर्न एफडी से तो बहुत ही बढ़िया रिटर्न है और आप इसमें करंट प्राइस पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं और इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट छत्तीस रुपए और पैंतीस रुपए के पास कैलकुलेट होके आता है। अब हम इस स्टॉक के फंडामेंटल के बारे में बात करेंगे। इसका मार्केट कैपिटल चौवालीस हजार एक सौ चौवन करोड़ रुपए है, रिटर्न ऑन इक्विटी 2.22 है और ये स्टॉक आधे के बुक वैल्यू पे मिल रहा है और इसका पी रेशियो 84 है, इसका ईपीएस 1.84 है और ये स्टॉक फाइनेंशियली फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। अब हम इस स्टॉक के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 73% की हिस्सेदारी प्रमोटर के पास है, 2.51% की हिस्सेदारी एफआईएस के पास है और 8.82% की हिस्सेदारी इंश्योरेंस कंपनी के पास है और 13% की हिस्सेदारी नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास है, जिसमें से म्यूचुअल फंड ने 2.38% की हिस्सेदारी ले रखी है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर ने 2.51% की हिस्सेदारी ले रखी है और India की सबसे बड़ी insurance company Life Insurance Corporation of India ने यहाँ भी 8.34% की हिस्सेदारी ले रखी है। अब हम इस स्टॉक के फेयर वैल्यूएशन के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं छब्बीस रुपए के नीचे इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है। सत्ताईस और बत्तीस रुपए के बीच में इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है और इसका फेयर प्राइस तैंतीस और एक सौ बानवे रुपए के बीच में कैलकुलेट होकर आ रहा है। हालांकि इसमें मेरा टारगेट अस्सी रुपए का है, जो कि पैसा आपको ऑलमोस्ट डबल करके देगा एक साल में। अगर हम इस स्टॉक के रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 2.22% है, रिटर्न ऑन एसेट 0.16% है और net NPA to book value 42.42 है। अब हम इस स्टॉक के इनकम स्टेटमेंट के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इंटरेस्ट से होने वाली कमाई मार्च 2020 में तिरपन हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए था, मार्च 2021 में अस्सी हज़ार सात सौ उनचास करोड़ रुपए है। अगर हम पिछले साल से कंपैरिजन करें तो 50% का इसमें जंप दिखाई दे रहा है, जो कि इस स्टॉक के लिए पॉजिटिव पॉइंट है। अगर हम इस स्टॉक के ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बारे में बात करें तो मार्च 2020 में चौदह हज़ार सात सौ अड़तीस करोड़ रुपए था और मार्च 2021 में बाईस हज़ार नौ सौ अस्सी करोड़ रुपए है। हालांकि इसमें भी हमें 55% का जंप दिखाई दे रहा है, जो कि इस स्टॉक के लिए बहुत ही अच्छा संकेत है। और इस स्टॉक का नेट एनपीए मार्च 2020 में 5.78% था और मार्च 2021 में 5.73% है। हालांकि नेट एनपीए में बहुत ही ज्यादा गिरावट नहीं हुई है। अगर हम इस स्टॉक के नेट प्रॉफिट के बारे में बात करें तो मार्च 2020 में 336 करोड़ रुपए था और मार्च 2021 में 2021 करोड़ रुपए है। अगर हम पिछले साल से कंपैरिजन करें तो 501% का जंप दिखाई दे रहा है, जो कि इस स्टॉक के लिए पॉजिटिव पॉइंट है और हमें इस स्टॉक में डेफिनेटली बाइंग करनी चाहिए। हालांकि ये चालीस रुपए के भाव पे है और ये आपको पैसा डबल करके दे सकता है। Thank you so much, thanks for watching our video.